नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुष मेठी। हम Ancient History of India का जो क्रैश कोर्स चल रहा है उसका एपिसोड नाइन्थ स्टार्ट करने जा रहे हैं। हड़प्पन सिविलाइजेशन ख़त्म हो चुकी है, अर्ली वैदिक पीरियड हम स्टार्ट कर रहे हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे सभी N C N C E R T subjects के लिए वेरियस टेस्ट सीरीज़ फॉर्मेट में कोर्सेज आते हैं। डिस्क्रिप्शन में जाके आप ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं और दिए गए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं और वेबसाइट पे विजिट भी कर सकते हैं। बिना देरी के शुरू करते हैं। Original home of Aryans, Vedic period हम पढ़ रहे हैं और कहा जाता है हड़प्पन्स के बाद आर्यंस आए, लेकिन थ्योरीज भी मैं आपको बता चुका हूँ हड़प्पन सिविलाइजेशन वाली वीडियोस में कि डिक्लाइन किस प्रकार उनका हुआ। कहा जाता था कि आर्यंस वगैरह और जो सेंट्रल एशिया या जगह जगह से जो भी लोग आए हॉर्सेज लेके, तो इन्वेड किया उन्होंने। कोई कहता है क्लाइमेट की वजह से हुआ, कोई क्या कहता है। लेकिन ये चीज़ तो थी कि आर्यंस जब आए तो एक बहस ये छिड़ गई अभी कि आर्यंस इंडिया के नेटिव हैं या इंडिया के बाहर से आए हैं। ये बहस आज भी जारी है और कई थ्योरीज इसके सपोर्ट में आई हैं। कोई कहता है कि यूरोपियन थ्योरी है एक, जिसमें सर विलियम जोन्स कहते हैं कि यूरोप से आए। मैक्स मुलर की थ्योरी है जो कहते हैं सेंट्रल एशिया से आए। बाल गंगाधर तिलक की थ्योरी है कहते हैं आर्कटिक रीजन से आए। स्वामी दयानंद सरस्वती कहते हैं तिब्बत से आए। संपूर्ण आनंद एसी दास कहते हैं कि इंडिया के ही थे, क्योंकि वैदिक लिटरेचर में एविडेंसेस मिला है कि वो इंडिया के ही थे। जो सप्त सिंधु वाली जो जगह है, जो अपनी region of seven year rivers है, वहाँ पे जो इंदस वाला जो हमारा रिवर सिस्टम है, वहाँ पे ये खुद का ओरिजिनल होम मानते थे, ठीक है। और जो तर्क दिए गए हैं इन सभी थ्योरीज में, वो कुछ ना कुछ एविडेंस के हिसाब से ही दिए। जैसे सेंट्रल एशियन थ्योरी की मैं बात करूँ तो मैक्स मुलर कहते हैं कि कुछ शब्द हैं ऋग्वैदिक में जो मिलते जुलते हैं सेंट्रल एशिया के शब्दों से, तो इस प्रकार उन्होंने उसका नाता जोड़ लिया। तो थ्योरीज हैं, थ्योरीज किसने दी नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। पहला ये जो ग्रुप आया ये इंडिया में आया, ये पंजाब की तरफ से आया और सप्त सिंधु उसको कहते थे उस टाइम पे, region of seven rivers. Invade इसलिए कर पाए, डोमिनेट इसलिए कर पाए क्योंकि हॉर्स चैरियट्स इनके पास थे, घोड़े रथ इनके पास थे, सुपीरियर मिलिट्री टेक्नोलॉजी थी। और हमेशा से Ancient History में यही हुआ है कि जिसके पास सुपीरियर मिलिट्री टेक्नोलॉजी रही है वही वहाँ डोमिनेट करता नजर आया है। अगर मैं लिटरेचर, सबसे पहले हम लिटरेचर पढ़ेंगे, बाद में सोसाइटी पे, एडमिनिस्ट्रेशन पे, Art and culture, religion पे आएंगे। लिटरेचर अगर हम पढ़ें तो अर्ली वैदिक पीरियड हो, अर्ली वैदिक लिटरेचर है, फिर ले, लेटर वैदिक लिटरेचर है, समझिए इस चीज़ को। तो अर्ली वैदिक लिटरेचर की अगर मैं बात करूं तो ऋग्वेदा अर्ली वैदिक लिटरेचर में मानी जाती है और बाद में भी ऋग्वेदा के कुछ लेटर वैदिक लिटरेचर डेवलप हुई, फिर बाद में आपके साम वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद है, तो इस प्रकार बटी हुई हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट क्या है कि आखिर ये लिटरेचर थी क्या, क्या क्या था इसके अंदर। सबसे पहले तो वेद क्या है, वेद समझिए। देखिए मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ पे जो अगर मैं लिटरेचर की बात करूँ तो फोर पार्ट थे हमारे यहाँ पे, फोर वेदास थे, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। लेकिन मगर ओवरऑल लिटरेचर की बात करूं तो वो बटा हुआ था वेदास में, जिनमें चार वेद आ गए, मैं बता दिया, ब्राह्मणा, अरण्यका, उपनिषद। समझ गए? वेद जो है वो उसका रूट वर्ड है विद। विद का मतलब है नॉलेज लेना। और उस टाइम इनको श्रुति का स्टेटस मिला हुआ था। श्रुति मतलब अगर आपने संस्कृत पढ़ी होगी तो श्रुति यानी सुनना। तो उस टाइम इतनी मेमोरी स्ट्रांग थी उनकी कि दस दस हज़ार श्लोक बच्चों को जो स्कूल में रहते थे गुरुकुल में उनको याद हो जाती थी, टीचर बोलते थे और उनको याद हो जाती थी। ओरली सदियों तक ऐसा सिस्टम चलता रहा, लेकिन धीरे धीरे लिखना शुरू होता गया और earliest surviving manuscript eleventh century से बिलोंग करती है। वेदास को अपौरुषेया भी कहा जाता है और नित्या भी कहा जाता है। अपौरुषेया मतलब इंसान ने नहीं बनाई, गॉड गिफ्टेड है, कुछ महापुरुष थे जिन्होंने बना के दिया है इनको। नित्या यानी हर समय ये मौजूद रहेंगे, इनकी इंपोर्टेंस हर समय रहेंगी। चार वेदा हैं, पहले तीन वेदा ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, वेदत्रायी कहते हैं इनको। अथर्ववेद को क्यों नहीं कहते? देखो अथर्ववेद के मामले में डिस्प्यूट थोड़ा बड़ा है। अथर्ववेद को पहले नॉन आर्यन भी माना जाता था, अथर्ववेद को वेदास की लिस्ट में शामिल भी नहीं किया गया था कुछ समय तक। तो ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद आपकी वेदत्राही कहलाती है। वेदत्राई, त्राई एक तो मतलब होता है थ्री, ये समझिए थ्री से एसोसिएटेड है, तो शुरू के तीन आप याद रख सकते हैं। पहला हम बात करते हैं ऋग्वेद की। ऋग्वेद में टेन वन थाउजेंड के करीब हाइम्स है और टेन थाउजेंड के करीब वर्सेज हैं। अच्छा मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वर्सेज और प्रोज में डिफरेंस बता देता हूँ। देखिए वर्सेज जो होती है वो आपके मंत्र के रूप में होती हैं। जैसे वर्सेज में अभी आपने कभी कोई कविताएं पढ़ी होंगी बचपन में तो आपने देखा होगा कि राइम मिल रही है, रिदम मिल रही है बिल्कुल, ठीक है। एक पोएटिक स्टाइल जो होती है ना वो वर्सेस की होती है। लेकिन जो प्रोज होता है, प्रोज वो सिंपल होता है, मतलब उसमें कविता की स्टाइल नहीं होती, होती वो चीज़ ही है लेकिन पोएटिक स्टाइल नहीं होती, सिंपल एक एक्सप्लेनेशन होता है। तो वर्सेस थोड़ी सिंगिंग स्टाइल में, पोएटिक स्टाइल में होती हैं। ऋग्वेदा भी ऐसी ही थी।
टेन मंडल्स हैं जिनको चैप्टर्स भी कहते हैं। Rigveda of course oldest text है वर्ल्ड में, फर्स्ट टेस्टामेंट ऑफ मैनकाइंड भी कहते हैं। यूनेस्को ने 2007 के करीब, जितना मुझे याद है, इसको वर्ल्ड ह्यूमन हेरिटेज की लिस्ट में डाला था लिटरेचर की। अर्लीस्ट जो मंडल है, यानी जो अर्ली वैदिक में आ गए थे, वो सेकंड से सेवन्थ जो इसके चैप्टर्स हैं मंडल्स, जिनको फैमिली बुक्स भी कहा जाता है, क्योंकि वो ऋषिज की फैमिली, जो सेंट थे, संत साधु थे, उनकी फैमिलीज़ के बारे में डिस्कशन होता था ऋषिज के। लेकिन बाद में फर्स्ट और टेन मंडल भी आए। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि सारे के सारे मंडल जो है वो अर्लियर पीरियड में डेवलप हो गए थे, नहीं, फर्स्ट और टेंथ लेटर एडिशन डेवलप हुए थे। और जो टेंथ मंडल है आपका, लेटर जो एडिशंस आए उनमें आपका फोर वर्णा डेवलप हुआ था। समझ रहे हैं ना आप? ऋग्वेदा के बारे में आपको एक चीज़ बताता हूँ, वेदास के बारे में बता रहा हूँ। आपने मॉडर्न History पढ़ी होगी, मॉडर्न History में आपने देखा होगा कि राजा राम मोहन रॉय और दयानंद सरस्वती बहुत वेदास को इंपॉर्टेंस देते हैं। मतलब दयानंद सरस्वती ने तो यहाँ तक कह दिया था कि बैक टू द वेदास। हालांकि वो ये नहीं कहते वैदिक टाइम को वापस लाओ, लेकिन ये कहते हैं कि वैदिक लर्निंग को वापस लाओ, वैदिक लर्निंग आज आनी चाहिए। तो उसकी वजह क्या थी? वजह आपको तब पता चलेगी जब आप अर्ली वैदिक पीरियड पढ़ोगे, तो आपको लगेगा सोसाइटी वास्तव में बेटर है। बाद में जाके सोसाइटी में डिस्टिंक्शंस आए हैं। तो ऐसे ही मंडल जो लेटर डेवलप हुए उसमें पुरुषुक्ता है। पुरुषुक्ता मतलब चार चार वर्णा जो है यहाँ पे आपके, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। जो प्रीस्ट ऋग्वेदा को रिसाइट करते हैं, जिन्होंने बनाया था मोस्टली, वो कोत्री और मोत्री कहते हैं उनको, किसी जगह होत्री भी है, पर थोड़ा इस तरीके से ध्यान रखिएगा। उपवेदा ऋग्वेदा का है आयुर्वेद। आयुर्वेद। सामवेद तो सिंगिंग से रिलेटेड है, वर्सेज हैं, one hundred eight one thousand eight hundred ten melodies हैं, ध्रुपद राग इसमें है जो तानसेन मियाँ गाया करते थे। और उपवेद इसका गंधर्व वेद है। ऋग्वेद का उपवेद क्या था? आयुर्वेद। सामवेद का क्या है? गंधर्ववेद। ठीक है। यजुर्वेद का सेक्रीफाइसेस से संबंध है, सेक्रीफाइसेस, यज्ञ, हवन पहले जो होते थे, अश्वमेध, सेक्रीफाइसेस से नाता है इसका। और दो भागों में इसको डिवाइड कर रखा है, शुक्ल वेद, कृष्ण वेद। शुक्ल में मंत्र है, कृष्ण जो कृष्ण है उसमें मंत्र और प्रोज दोनों है। मंत्र मतलब वर्सेस, पोएटिक स्टाइल में, ठीक है। तो प्रोज, प्रोज यानी जो पोएटिक स्टाइल नहीं थी, सिंपल कमेंट्री थी। मंत्र, वर्सेस वो पोएटिक स्टाइल में होते थे। तो मैंने क्या कहा आपको, ऋग्वेद, सामवेद दोनों वर्सेस में थे, पोएटिक स्टाइल में थे। लेकिन जो यजुर्वेद है उसमें दो पार्ट हैं, शुक्ल और कृष्ण। शुक्ल में वर्सेस थे, मंत्र थे, लेकिन एक नया आ, जो है शुरू हुआ मुड़ाव, और कृष्ण जो वेदा आया, यजुर्वेदा का दूसरा पार्ट, उसमें प्रोज भी स्टार्ट होने शुरू हो गए, कमेंट्री, एक्सप्लेनेशन, समझ रहे हैं मेरी बात को? तो अब यहाँ पे सिंपल कमेंट्री आना शुरू हो गई। उपवेद यजुर्वेद का है धनुर्वेद, धनुर्वेद समझ में आ रहा है। ऋग्वेद का क्या था? आयुर्वेद। सामवेद का क्या था? गंधर्ववेद। उपवेद की बात कर रहा हूं मैं। यजुर्वेद का उपवेद क्या था? धनुर्वेद। अथर्ववेद, अथर्ववेद जो है वो जादू, ब्लैक मैजिक, चाम से जुड़े हुए है, बीमारी भगाने का, तो ये चीज़ें इनसे एसोसिएटेड है। लास्ट वेदा था और कुछ टाइम तक तो इसको नॉन आर्यन भी माना गया। इसके चैप्टर्स को कांड कहते हैं अपन। मंडल ऋग्वेद का था, कांड अथर्ववेद के हैं, और इसके जो उपवेद है वो शिल्पवेद है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। ऋग्वेद का उपवेद क्या था याद है? आयुर्वेद। सामवेद का क्या था? गंधर्ववेद। यजुर्वेद का क्या था? धनुर्वेद। अथर्ववेद का क्या है? शिल्पवेद। समझ गए? तो इस तरीके से हमारी जो है वेदास हम पढ़ चुके हैं। ब्राह्मणास, उपनिषद और अलंकास कल पढ़ेंगे, चार पांच बार रिवाइज करेंगे तो सब कुछ याद हो जाएगा। अच्छा, मैं एक जाते जाते एक क्वेरी भी सोल्व करते हुए जाना चाहता हूँ बच्चों की। रिवीजन जो है बहुत सारे बच्चे थोड़ा सही नहीं करते। मैं भी ये गलती करता था पहले। हम क्या करते हैं, रिवीजन के नाम पे रिविजिटेशन करते हैं। बुक खोली पढ़ा रख दिया, बुक खोली पढ़ा रख दिया, एक महीने तक दस बार पढ़ लिया, हो गया रिवीजन। देखा एग्जाम में तो दिक्कतें सामने आ रही। तो रिवीजन जब आप कर रहे हो दूसरी बार, तब आप उतना ही एफर्ट लगा रहे हो जितने आपने पहला लगाया था। हाँ, समय कम है, लेकिन उसमें आपने ज़्यादा एफर्ट कहाँ लगाया। दूसरी बार में आपने ये देखा कि आप में कितना इंप्रूवमेंट हुआ है। तो इसको देखने के लिए रिवर्स रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। यानी कि जब भी रिवीजन के नाम पे बुक में से एक बार पढ़िए, जब दूसरी बार आप रिवीजन कर रहे हैं बैठे तो बुक को थोड़ा साइड में रखिए और जो भी आपके दिमाग में पहले रिवीजन से याद है उसको बाहर निकालिए। तो टेक्स्ट से ज़्यादा माइंड पे फोकस करके माइंड में जो है वो निकालिए, फिर बुक खोल के देखिए कि आपको कितनी चीज़ें याद हैं। दूसरी बार अब आपको लगा कि ठीक है, आपको ये आधी चीज़ें याद हैं, आधी चीज़ें आपने वापस बुक खोली, देखा कि ठीक है। अब थर्ड टाइम आप वापस रिवीजन करो तो इसी तर-, तरीके से प्रक्रिया शुरू हो। और अगर आपको लगे कि थर्ड टाइम भी उतनी चीज़ें आप भूल रहे हो जितनी चीज़ें आप पहली बार भूल रहे थे, दूसरी बार भूल रहे थे, तो उस चीज़ को थोड़ा सा माइंड में लॉजिक वाइज, ट्रिक से लिख के, समझा के, सुन के, डिस्कशन करके याद करने की कोशिश कीजिए। याद तो करना पड़ेगा, मेंटल ब्लॉक में उसको बैठाना पड़ेगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे आपका हार्डवर्क स्टार्ट हो जाएगा। तब आपको पता चलेगा कि चीज़ें बहुत तेज़ी से इम्प्रूव हो रही है और मेहनत भी काफ़ी ज़्यादा लग रही है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, गुड बाय।